Hello friends, welcome to study news. Hurun global unicorn index 2020 जारी हुआ है। इस index को ईस्ट चाइना में स्थित सूजू शहर में एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है hurun रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये जारी करता है। ये पूरे विश्व में unicorn कंपनियों की लिस्ट बनाता है। इन्होंने इस बार वर्ल्ड में पाँच सौ छियासी unicorn कंपनियां खोजी हैं जिन्हें इन्होंने लिस्टेड किया है, जिनमें से अमेरिका में ही 233 और चाइना में 227 कंपनियां हैं जो unicorn हैं। ये पूरे विश्व का 79% है। इसमें यूके और भारत तीसरे और चौथे स्थान पे हैं। यूके में 24 और भारत में 21 कंपनियां unicorn हैं। और इस लिस्ट में वर्ल्ड टॉप थ्री unicorn कंपनियां चाइना की ही हैं। 2019 में जारी hurun global unicorn index में भारत का तीसरा स्थान था, लेकिन इस बार यूके में 11 कंपनियों को unicorn का दर्जा मिला, जिसके कारण वहां पर अब 24 कंपनियां unicorn हो गई हैं और भारत की 21 ही है। इसलिए भारत एक पायदान नीचे हो गया है और वो चौथे स्थान पे है। तो जानेंगे इस index के बारे में, unicorn कंपनीज किसे कहते हैं, इस index का महत्व क्या है। सो लेट्स स्टार्ट. अब hurun की बात करें तो hurun एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो विश्व भर में स्टार्टअप्स और कंपनियों को रैंकिंग प्रदान करता है। इस इंस्टीट्यूट का ये दूसरा वर्ष है जब इसने रैंकिंग जारी की है। इस रैंकिंग में hurun ने पाँच सौ छियासी कंपनियों को जगह दी है जो 29 देशों में 145 शहरों में स्थित हैं। इन कंपनियों में 80% सॉफ्टवेयर कंपनियां हैं जो सॉफ्टवेयर सेल करती हैं और इसमें 60% कंज्यूमर फेसिंग कंपनियां हैं और 5% ट्रेडिशनल सेक्टर्स में हैं जो financial services, retail, entertainment, business management solutions, health care, automobile, ये सभी प्रकार की कंपनियां इसमें शामिल हैं। इनमें से 89 unicorn कंपनी ऐसी थी जिनके वर्थ कैपिटल में वृद्धि हुई है और 23 ऐसी कंपनियां हैं जिनके वर्थ कैपिटल में गिरावट देखी गई है। इस index में 142 कंपनियां नई हैं और 50 ऐसी कंपनियां हैं जो पिछले वर्ष unicorn थी पर इस वर्ष नहीं है। अब बात करते हैं unicorn की। unicorn होता क्या है या unicorn कंपनी किसे कहते हैं? एक unicorn कंपनी उसे कहते हैं जो प्राइवेटली स्टार्टअप कंपनी हो जिसका वैल्यू एक बिलियन से ज़्यादा का हो। unicorn शब्द का उपयोग सबसे पहले 2013 में आइलैंड ली ने किया था, जो एक वेंचर कैपिटलिस्ट हैं जो बिजनेस स्टैटिस्टिक्स के लिए मैथिकल एनिमल्स का यूज करते हैं या मैथिकल एनिमल सिंबल्स का यूज करते हैं। unicorn की तरह एक होता है डेकाकॉर्न। डेकाकॉर्न उन कंपनियों को कहा जाता है जिनका बिजनेस 10 बिलियन डॉलर से ऊपर का होता है। और हेक्टाकॉर्न उन कंपनियों को कहा जाता है जिनका बिजनेस 100 बिलियन डॉलर से ऊपर का होता है। ये hurun की ऑफिशियल साइट है, जिसमें यहाँ पर लिखा हुआ है hurun global unicorn index 2020 और यहाँ देखिए, यहाँ लिखा है सोर्स hurun रिसर्च इंस्टीट्यूट। इसे 4 अगस्त को रिलीज़ किया गया था। फिर यहाँ पर ये सब वही बातें लिखी हुई हैं जो मैंने अभी आपको बताई। फिर यहाँ पर ये ये यहाँ पर लिखा हुआ है top countries and cities where the world's unicorns are based. इसमें आप देख सकते हैं फर्स्ट रैंक पे है यूएसए, जहाँ पर 233 कंपनियाँ unicorn हैं। और सिटीज़ की बात की जाए तो बीजिंग फर्स्ट रैंक पे है, जहाँ पे तिरानवे कंपनियाँ unicorn हैं। ये जो फर्स्ट के बगल में अप का निशान है, इसका मतलब ये है कि यूएसए पहले सेकंड पे रहा होगा, अब फर्स्ट पे है। और ये जो प्लस थर्टी लिखा है, इसका मतलब ये है कि इस बार इसमें तीस कंपनियाँ unicorn और जुड़ गई हैं। इसी प्रकार से दूसरे स्थान पे चाइना है, जहाँ 227 unicorn कंपनियाँ हैं, इसमें भी प्लस ट्वेंटी वन जुड़े हैं। फिर तीसरे स्थान पे है यूके, जो 24 कंपनियों के साथ तीसरे स्थान पर है। इसमें यहाँ पर आप देखिए प्लस इलेवन लिखा है, यानी 11 कंपनियाँ इसमें जुड़ी हैं जो unicorn हुई हैं, और तीन के बगल में अप का निशान है। और फिर है हमारा भारत जो चौथे स्थान पे है, जिस पे, जिसके बगल में डाउन का निशान लिखा हुआ है, और इसमें 21 कंपनियां unicorn हैं, जिसमें एक भी कंपनी unicorn इस बार नहीं जुड़ी हैं। इसके बाद फिफ्थ पे है साउथ कोरिया, फिर Germany, Brazil, Israel, France, Switzerland, और दसवें स्थान पे एक है इंडोनेशिया, जिसमें पांच कंपनियां unicorn हैं। और भारत के शहरों में बात करें तो बारहवें स्थान पर आप यहाँ पर देख सकते हैं बेंगलुरु है, जहाँ आठ कंपनियाँ unicorn हैं। इसमें पहले नौ कंपनियाँ थी और माइनस वन हो गया है, तो इस बार आठ कंपनियाँ हैं। इसमें और स्क्रॉल करेंगे तो और नीचे ये देखिए, इधर यहाँ पर वो देश हैं जहाँ पर एक कंपनी unicorn कंपनियाँ हैं, जिसमें Finland, Lithuania, Argentina, Nigeria, Luxembourg, Philippines और भी देश हैं। फिर यहाँ पर दिया हुआ है यूएसए unicorns की इंडस्ट्रीज़। तो यहाँ पर देख सकते हैं कंपनियों के प्रकार, जिसमें एस ए ए एस है, जिसका मतलब होता है stands for a software as a service. इसका मतलब जो सर्विसेज के लिए सॉफ्टवेयर्स होते हैं, जैसे अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, ये कंपनियाँ होती हैं। इसमें सैंतीस कंपनियाँ हैं unicorn. फिर है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसमें पैंतीस कंपनियाँ हैं। फिर ई कॉमर्स है, फिनटेक है। फिर इसके बाद नीचे स्क्रॉल करने पर यहाँ पर ये है unicorn unicorn outside of China with a Chinese co founder. इसका मतलब ये है वो unicorn कंपनियाँ जो चाइना से बाहर हैं। इसमें यहाँ पर इनकी टोटल तेरह कंपनियाँ हैं जो चाइना के बाहर स्थित हैं, जिसमें अधिकतर यूएसए में हैं। इसके बाद यहाँ पर ये स्क्रॉल करने पर ये है unicorns outside of India with an Indian co founder.
भारत में स्थित यूनिकॉर्न कंपनियों की संख्या 21 है, लेकिन भारत की आउटसाइड ऑफ इंडिया कंपनियों की संख्या जो यूनिकॉर्न है वो 40 है। उनकी लिस्ट ये है, जिसमें रॉबिनहुड है जो 8 बिलियन यूएस डॉलर का वैल्यू रखती है, ये यूएसए में स्थित है। ऐसे ही इंस्टाकार्ट है, फ्रेशवर्क्स है, नेट्स स्पोक्स है। अधिकतर कंपनियां यूएसए में स्थित हैं जो यूनिकॉर्न है। फिर इसके बाद यहाँ स्क्रॉल करने पर ये दिया हुआ है largest countries in the world with without a unicorn. ये ऐसे देश हैं जिनकी GDP बहुत हाई है, लेकिन यहाँ पर एक भी यूनिकॉर्न कंपनियाँ नहीं है, जिसमें Italy है, रसिया है, मैक्सिको है, नीदरलैंड है, सऊदी अरेबिया है, टर्की है, पोलैंड है, थाईलैंड है, बेल्जियम है। भारत में यूनिकॉर्न कंपनियों की परफॉर्मेंस की बात करें तो इस बार पेटीएम ने 16 बिलियन डॉलर का बिजनेस किया है। पेटीएम का पिछले साल तेईसवां स्थान था, जो इस बार तेरहवें स्थान पर आ गया है। इसके बाद ओयो रूम्स है और बायजूज़ हैं, दोनों के ही बिजनेस आठ बिलियन डॉलर के हो चुके हैं। इन दोनों कंपनियों की इकतीसवीं रैंक है ग्लोबली। फिर आता है ओला, जो सिक्स बिलियन डॉलर्स का बिजनेस कर चुका है, ये फोर्टी नाइन्थ रैंक पे है। फिर स्विगी और जोमेटो भी हैं। तो ये थी पूरी जानकारी hurun global unicorn index ke bare me.